Hello everyone, फिर से आपका स्वागत है एक नया वीडियो में तो क्या आप भी अपने Realme के फोन में Hindi टाइपिंग नहीं कर पा रहे हैं तो आपकी इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊँगा कि आप अपने Realme के फोन में किस तरीका से Hindi टाइपिंग कर सकते हैं अगर फ्रेंड आप Hindi में टाइपिंग करना चाते हैं किसी से और आप Hindi में टाइपिंग नहीं कर पा रहे हैं तो आप किस तरीका से अपने Realme के फोन में Hindi में टाइपिंग कर सकते हैं वो भी बिल्कूल आसान तरीका से तो अगर आप भी अपने Realme के फोन में Hindi टाइपिंग करना चाते हैं तो इस वीडियो को लाश तक जरूर देखिएगा बहुत बार ऐसा होता है कि हमें कोई भी वर्ड को Hindi में टाइपिंग करके सेंड करना होता है किस तरीका से Hindi में टाइपिंग किया जाता है तो अगर आपको भी नहीं पता है कि किस तरीका से Hindi में टाइपिंग किया जाता है Realme के फॉन में तो इस वीडियो को पूरा लास तक जरूर देखेगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो मेरा नाम है अमन और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल तो बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान तरीका से बतामवा कि कैसे आप Realme के फॉन में हिंदी टाइपिंग कर सकते हैं तो सबसे पहले आपको अपने Realme के फॉन में यहाँ पे सेटिंग अप्लिकेशन को ढूंड लेना है और सेटिंग अप्लिकेशन को ढूंड लेने के बाद आपको यहाँ पे करना क्या है यहाँ पे देख सकते हैं उपर में दिया हुआ है सर्च वार का ओप्शन आपको simple सा इसके उपर किलिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है language and input तो देख सकते हैं जैसे मैं यहाँ यहाँ पे language and input को सर्च कर रहा हूँ यहाँ पे देख सकते हैं second number में language and input आ रहा है तो आप यहाँ से language and input के उपर किलिक करके direct इस page पे आ सकते हैं अगर आप में यह search वाला option नहीं आ रहा है तो आपको करना क्या है यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे scroll down करना है और यहाँ पे आपको मिल जाएगा additional setting आपको इसके उपर किलिक करना है देख सकते हैं फिर से मैं उसी page पे आ चुका हूँ अब आपको करना क्या है यहाँ पे देख सकते हैं language and input आ चुका है आपको simple सा language and input के उपर किलिक करना है यानि कि आप इस page पे दो तरीका से आ सकते हैं पहला तो सर्च वाले option पर यहाँ पर टाइप कर दीजिए language in input डाइरेक्ट इस page पर आ जाईएगा अगर आपके phone में सर्च वाला option नहीं है तो आप additional setting से भी इस page पर आ सकते हैं उसके बाद आपको अब करना क्या है यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है current keyboard आपको इसके उपर क्लिक करना है तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो phone है उसमें दूसरा keyboard यहाँ पर select किया हुआ है इसी बज़ा से हमारे realme के phone में हिंदी में typing नहीं हो रहा है तो आपको हिंदी में typing करने के लिए यहाँ पर एक दूसरा keyboard को select करना होगा यहाँ पर आपको करना क्या है यहाँ पर जी वोड देख सकते हैं यहाँ पर दिया हुआ जी वोड इसको आपको select करना है उसके बाद आपको यहाँ पर दूसरा और setting करना है यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है manage keyword आपको इसके उपर भी click करना है और उसके बाद आपको करना क्या है यहाँ पे अगर दूसरा keyword select होगा तो यहाँ पे यह जीवोट को on कर लेना है अगर जीवोट आपका off होगा इस तरीका से तो इसको यहाँ पे on कर लेना है तब आप अपने कोई भी दोस्त या किसी को भी हिंदी में tapping कर सकते हैं तो फ्रैंड अब मैं आपको check करके बताता हूँ कि यह हमारा इस तरीका से realme के phone में हिंदी में tapping हो रहा है या नहीं तो simple सा मैं इस page से direct निकल जाता हूँ और मैं यहाँ पर किसी को भी चैट कर के अभी आपको बताता हूं TO karşı देख सकते हूं मैं यहाँ पर keyword खोल दिया हूं अब आपको अपने keyword में language को select करना है Hindi language जो वता है उसको select करना है तो उसके लिए add language के उपर click करना है और आपको यहाँ पर Hindi typing करना है तो आपको यहाँ से Hindi ढूंड के इसको select कर लेना है देख सकते हैं यहाँ पर हमारा Hindi का जो keyword है यहाँ पर आ चुका है आपको अपने Hindi का keyword को यहाँ पर select कर लेना है कुछ इस तरीका से देख सकते हैं मैंने यहाँ पर Hindi का keyword को select कर लिया है और उसके बाद यहाँ पर done वाले option के उपर click करना है तो देख सकते हैं हमारा जो Hindi language था यहाँ पर add हो चुका है अब मैं आपको Hindi में typing करके बताता हूँ कि किस तरीका से Hindi में typing किया जाता है तो अब आप देख सकते हैं हमारा keyword है अभी Hindi में नहीं है English में है तो इसे Hindi में करने के लिए आपको करना क्या है यहाँ पर देख सकते हैं यह world का छोटा सा जो option दिया हुआ है इसके उपर किलिक करना है और देख सकते हैं यहाँ पर H T E N आ गया यानि कि आप जैसे English में लिखिएगा तो यहाँ पर यह डिरेक्टली यह Hindi में convert कर देगा देख सकते हैं यहाँ पर हिंदी में convert कर दिया है और अगर आप चाहते हैं कि हमारा keyword हिंदी में ही आए तो फिर से आपको इसी world वाले option के उपर किलिक करना है तो देख सकते हैं हमारा keyword है हिंदी में आ गया है बिल्कुल हिंदी में और आप यहाँ पर इसी को भी हिंदी में टाइपिंग कर सकते हैं तो फ्रेंड मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में आपको पता चल गया होगा कि इस तरीका से आप अपने realme के phone में हिंदी में टाइपिंग कर सकते हैं मैं इस वीडियो में सारा setting बता दिया हूँ जिससे कि आप अपने realme के phone में हिंदी में टाइपिंग कर सकते हैं चाए इस्टागराम पर वो या फेस्बूक हो या वाटसाप हो कहीं पर भी आप हिंदी में टाइपिंग कर सकते हैं तो फ्रेंड मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको कुछ सीखने के लिए मिला होगा अगर आपको कुछ सीखने के लिए मिला तो वीडियो को एक लाइक कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब जलूर कर लिजेगा तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाई बाई